नमस्कार दोस्तों, नतीजों के बाद कोल इंडिया सेल पर अनिल सिंघवी की राय, जान लीजिए स्टॉक्स की अहम लेवल। दोस्तों इस बारे में आपको पूरी जानकारी दी जाएगी, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। Anil Singhvi Coal India SAIL quarter three result review. सरकार की दो दिग्गज महारत्न कंपनियों कोल इंडिया और सेल ने सोमवार को तीसरी तिमाही क्वार्टर थ्री फाइनेंशियल ईयर 2024 के नतीजे जारी किए हैं। कोल इंडिया का मुनाफा बढ़ा है जबकि सेल का नेट प्रॉफिट घटा है। नतीजों के बाद इन दोनों शेयरों में एक्शन देखने को मिलेगा। जी बिजनेस के मैनेजिंग एडिटर अनिल सिंघवी ने नतीजों के बाद कोल इंडिया सेल फ्यूचर्स पर अपनी राय दी। सेल फ्यूचर मार्केट गुरु अनिल सिंघवी का कहना है कि सेल के नतीजे अनुमान के कमज़ोर रहे। कंपनी के ऑपरेशनल परफॉर्मेंस बहुत कमज़ोर है। सोमवार को स्टॉक आठ फीसदी टूटा था, हालांकि अभी भी तीन महीने में यह शेयर चालीस फीसदी ऊपर है। मार्केट गुरु ने कहा कि सेल फ्यूचर्स के लिए सपोर्ट लेवल 111 व 115 और हायर लेवल एक सौ उनतीस है। Maharatna steel PSU steel authority of India limited का अक्टूबर दिसंबर तिमाही में नेट प्रॉफिट 423 करोड़ रुपए रहा। पिछले वित्त वर्ष समान तिमाही में 542 करोड़ रुपए था। कंपनी की आय सालाना आधार पर पच्चीस हज़ार बयालीस करोड़ रुपए से घटकर तेईस हज़ार तीन सौ उनचास करोड़ रुपए रह गई। सेल ने निवेशकों को एक रुपये प्रति शेयर के अंतरिम डिविडेंड का ऐलान किया है। इसके लिए कंपनी ने के बोर्ड ने 20 फरवरी 2024 रिकॉर्ड डेट तय की है। Coal India futures market guru Anil Singhvi का कहना है कोल इंडिया के नतीजे दमदार रहे। सोमवार के कारोबार में शेयर के में पाँच फीसदी गिरावट देखने को मिली। हालांकि बीते तीन महीने का रिटर्न चालीस फीसदी के आसपास है। अनिल सिंघवी का कहना है कि ऊपरी लेवल पर प्रॉफिट बुक बुकिंग देखने को मिल सकती है। उन्होंने कोल इंडिया के लिए सपोर्ट लेवल लेवल 420 और हायर लेवल चार सौ उनचालीस व 446 दिया है। कोल इंडिया लिमिटेड का कंसो नेट प्रॉफिट चालू वित्त वर्ष की ती, तीसरी दिसंबर में सोलह दशमलव नौ फीसदी बढ़कर नौ हज़ार उनहत्तर दशमलव एक नौ करोड़ रुपये हो गया। एक साल पहले इसी तिमाही में सात हज़ार सात सौ पचपन दशमलव पाँच पाँच करोड़ रुपये था। कंपनी का कंसोल कंसो ऑपरेटिंग इनकम अक्टूबर दिसंबर तिमाही में बढ़कर छत्तीस हज़ार एक सौ तिरपन दशमलव नौ सात करोड़ रुपये रही। एक साल पहले इसी तिमाही में पैंतीस हज़ार एक सौ उनहत्तर दशमलव तीन तीन करोड़ रुपये थी।